बिटकॉइन को लेकर मार्केट के अंदर बहुत बड़ी बड़ी अपडेट्स हो रही हैं, जिससे कि कहीं ना कहीं प्राइसेस तो यहाँ पे ऊपर जाने चाहिए, लेकिन अभी भी बात करें तो बिटकॉइन कहीं ना कहीं साइडवेज में यहाँ पे अटका हुआ है। तो आखिरकार क्या चल रहा है बिटकॉइन के साथ, आगे हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अल्ट कॉइन में क्या चल रहा है और खास तौर पर बिटकॉइन से रिलेटेड और क्रिप्टो मार्केट से सारी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ेस हैं वो यहाँ पे क्या है, चाहे वो बाइनेंस के रेगुलेशन की हो या फिर हम बात करें एक नए इंडियन एक्सचेंज के बारे में, इन सभी को डिस्कस करते हैं आज की इस वीडियो के अंदर। तो चलिए फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरीके का कंटेंट आप यहाँ पे देख पाएँ। ऑल राइट, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बिटकॉइन से लेके। तो बिटकॉइन में जैसे हम लोगों ने लास्ट टाइम जो लेवल देखा था वहाँ से बिटकॉइन एक अच्छा खासा बाउंस ऑलरेडी ले चुका है, लेकिन अभी की भी अगर हम लोग बात करें तो बिटकॉइन यहाँ पे बहुत ज़्यादा साइडवेज में फंसा हुआ है, जिसके कारण हम ये डेफिनेटली कह सकते हैं कि बिटकॉइन में एक मेजर मोमेंटम आने वाला है। हालांकि बिटकॉइन यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है जो कि आपको 44,200 से 44,700 तक देखने को मिलता है। इसका मतलब यह है कि अगर अभी बिटकॉइन इस रेजिस्टेंस को क्लियर नहीं कर पाता है तो बिटकॉइन हो सकता है थोड़ा सा जंप करे और उसके बाद हमें करेक्शन देखने को मिले। हालांकि अगर हम इसी के तौर पे बिटकॉइन के ईटीएफ्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि BlackRock जो है वो उसके अंदर जो ईटीएफ का इन्फ्लो है वो सबसे ज़्यादा हो रहा है और फिफ्थ हाईएस्ट इनमें से रहा है, जिसमें हमें ईटीएफ का इन्फ्लो सबसे ज़्यादा देखने को मिला है। इवन that अभी 17 दिन हो चुके हैं लगभग ईटीएफ को लॉन्च हुए हुए और यहाँ पे 3.2 बिलियन का अभी तक 17 दिन में हमें ईटीएफ के अंदर कह सकते हैं कि पैसा आता हुआ मिला है। इसके बाद और भी बहुत सारे ईटीएफ हैं, तो सबसे टॉप में ग्रे स्केल चल रहा है 20 बिलियन की असेट अंडर मैनेजमेंट वैल्यू के साथ। फिर आता है BlackRock 3 बिलियन, उसके बाद आ रहा है यहाँ पे फिडेलिटी 2 बिलियन एंड बाकी के जितने भी हैं वो इसके नीचे यहाँ पे आते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि यहाँ पे ग्रे स्केल अपने जो फंड्स है उनको सेल कर रहा है और कहीं ना कहीं ये जो सेलिंग वाला फंड है ये सारा की सारा BlackRock और फिडेलिटी जो कि इसके बड़े प्लेयर्स है वो यहाँ पे बाय कर रहे हैं। और आप सोच सकते हो कि 17 दिन के अंदर जब इतनी ज़्यादा बाइंग है तो आने वाले टाइम के अंदर कितनी ज़्यादा और बाइंग यहाँ पे हो सकती है। लेकिन इस बाइंग का असर हमें यहाँ पे क्यों नहीं देखने को मिल रहा है, क्यों मार्केट अभी भी पॉसिबिलिटी है कि गिर सकता है, उसका मेजर रीज़न है कि इनको और ज़्यादा अमाउंट में यहाँ पे चीज़ों को खरीदना है। हालांकि देखो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बाइंग हो रही है तो बिटकॉइन यहाँ पे गिर नहीं सकता, डेफिनेटली गिर सकता है, बट बिटकॉइन इनवैलिडेट तभी कर सकता है जब ये 48,000 का जो लेवल है ये ब्रेक हो। अगर ये ब्रेक नहीं हो रहा है तो इसके बाद चांसेस बिल्कुल बनते हैं कि बिटकॉइन नीचे आ सकता है। फिलहाल के लिए जो करंट सपोर्ट है वो 38,000 पे है और सबसे लोएस्ट सपोर्ट हमारे पास 32 से 30,000 की रेंजेस में, जो मैंने आपको पहले भी चार्ट्स में बताया हुआ है। तो यहाँ पर एक बड़ा मोमेंटम हम ये एक्सपेक्ट करें कि या तो कोई फेक आउट दे या फिर नीचे की तरफ ड्रॉप करना एक्सपेक्ट करें, लेकिन अपर मोमेंटम तभी आएगा जब मार्केट इस लेवल के ऊपर यहाँ पे क्लियर कर पाएगा। इसी तौर पे अगर हम लोग इथेरियम की बात करें तो इथेरियम डेफिनेटली थोड़ा सा बुलिश यहाँ पे होता हुआ मिल रहा है। हालांकि हमारा जो लास्ट टारगेट था वो पूरा कंप्लीट नहीं हो पाया, लेकिन हाँ इथेरियम ने एक अच्छी परफॉर्मेंस दी है। लेकिन यहाँ पर आप देखें तो इथेरियम में भी एक सेम रेजिस्टेंस लेवल फंसा हुआ है जो कि अभी 2300 से लेकर 2450 या 500 के बीच में आपको देखने को मिलता है। इसका मतलब यह है कि अगर मार्केट इसको भी क्लियर नहीं कर पा रहा है तो आने वाले टाइम में अगर बिटकॉइन थोड़ा सा ड्रॉप करता है तो Ethereum यहाँ पे ड्रॉप कर सकता है और हमारी एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट 1900 से 2000 के बीच में आए, उसके बाद ही जाके अपनी रैली को स्टार्ट कर सकता है। हाल्विंग भी आने में, हाल्विंग का भी टाइम थोड़ा सा नज़दीक आ रहा है, तो वहाँ पर बिटकॉइन में एक छोटा करेक्शन हम एक्सपेक्ट करके बिल्कुल यहाँ पे चल रहे हैं। इसी के तौर पर अगर हम लोग बात करते हैं XRP के बारे में, तो XRP जो हमारा एक फॉलिंग वेज जैसा चैनल बना था उसको अब ये नीचे की तरफ ब्रेक कर चुका है। इवन that support level भी ब्रेक हो गया है और अभी जो लास्ट सपोर्ट बचता है वो हमें पॉइंट फोर्टी फाइव के आसपास मिलेगा। तो अगर यहाँ पर XRP आता है तब हम बाई के बारे में प्लान कर सकते हैं, लेकिन अब अगर जब तक XRP इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं करता हम लोगों के लिए मुश्किल है, यानी कि ये जो लेवल है पॉइंट फिफ्टी सेवन का, तो ट्रेंड लाइन और रेजिस्टेंस दोनों ब्रेक होना इसेंशियल है। इसी के तौर पे बात करते हैं dot के बारे में, तो dot भी यहाँ पे बियरिश है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये वाला एक नेक लाइन है जिसको कि dot ने ब्रेक करा है, ऊपर रिट्रेस जरूर कर रहा है लेकिन रेजिस्टेंस स्टिल वैलिडेट है। और यहाँ से अगर मार्केट आपका 7.8 डॉलर के ऊपर नहीं जाता है तो मार्केट में करेक्शन हो सकता है और मार्केट 5 डॉलर तक नीचे की तरफ यहाँ पे डिप कर सकता है। वहीं पे हम लोग बात करते हैं ChainLink के बारे में। ChainLink अच्छा खासा बुलिश चल रहा है, सारे कॉइन का जहाँ पे गिरने की तैयारी कर रहे हैं वहीं पे ChainLink एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि अपने आप को ऊपर की तरफ यहाँ पर पुश कर रहा है। आप देखेंगे तो इसमें प्रॉपर ब्रेकआउट हमें देखने को मिल गया, लेकिन अब हमें ये देखना है कि मार्केट क्या इस सपोर्ट को होल्ड करता है। अगर मार्केट सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटीन डॉलर के ऊपर होल्ड करता है तो आने वाले टाइम में हम थर्टी सेवन डॉलर तक के मैक्सिमम टारगेट को इसके अंदर देख के यहाँ पे चल सकते हैं link टोकन के अंदर। वहीं पे बात करते हैं matic के बारे में, तो matic ने भी अपने सपोर्ट को वापस ब्रेक करा है और ये वाला लेवल हमने पहले भी देखा था। अब ये लेवल कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस बन चुका है और अगर आप शॉर्ट टर्म में देखें तो हमें एक राइजिंग वेज भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जिसका मतलब है कि अगर ये वेज यहाँ पे ब्रेक कर जाता है तो आपका जो पिछला पूरा लेवल है वो यहाँ पे टारगेट आपको दे सकता है लगभग पॉइंट फिफ्टी सिक्स के आसपास में, जो एक तरीके से एक अच्छा सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है ये जो पिछला लेवल है इस जोन के आसपास में। तो मेरी एक्सपेक्टेशन रहेगी कि अगर कोई भी ब्रेकडाउन होता है तो हमें एक अच्छा शॉर्ट ट्रेड मिल पाएगा, बट वेट करना है हमें point seven fifty, fifty five के नीचे ब्रेक होने का, तभी इसकी कंफर्मेशन मिल पाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं GRT, जो कि नीचे की तरफ अभी आ ही रहा है। ऊपर एक हैवी रेजिस्टेंस है ना, एक्सपेक्टेड वैल्यू है पॉइंट इलेवन पॉइंट ट्वेल्व के बीच में, जहाँ पे कि अगर मार्केट आता है तो यहाँ से फिर हमें कोई रिवर्सल पॉइंट देखने को मिले। वहीं पे हम लोग बात करते हैं डॉग कॉइन के बारे में। डॉग कॉइन भी यहाँ पे नीचे की तरफ गिर रहा है। Dog coin, doge coin, doggy coin, जो भी आप इसको कहना चाहें। एंड फिलहाल में यहाँ पर एक छोटा सा डिसेंडिंग ट्रायंगल जैसा फॉर्मेशन यहाँ पे क्रिएट करा है इसने, जो अगर मार्केट यहाँ पे ब्रेक करने की कोशिश करता है, आप इसको थोड़ा सा सिमेट्रिकल भी कह सकते हो। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि जीरो पॉइंट जीरो सेवन फोर को ना ब्रेक करे। अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है तो आने वाले टाइम के अंदर हम लोगों को जो इसका पिछला लेवल ऑफ सपोर्ट है लगभग जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, यहाँ तक भी मार्केट टेस्ट करता हुआ मिल सकता है। तो आपको थोड़ा सा कॉशियस होकर वर्क करना है। इसी के साथ बात करते हैं sol के बारे में। तो sol की बात करें तो लगभग जो सपोर्ट है वो हमें सेवेंटी फाइव डॉलर के आसपास मिल रहा है, जहाँ से ऑलरेडी मार्केट बाउंस किया है।
अगर इसी सपोर्ट पे मार्केट रुक पाता है तो बहुत अच्छी बात है। इसके नीचे अगर मार्केट जाने की कोशिश करता है तो कहीं ना कहीं sol में हम लोगों को थोड़ी गिरावट मिलेगी, लेकिन अभी हम उस चीज़ को नहीं देख रहे। अभी हम जो लेवल देखेंगे वो 75 से 80 डॉलर के बीच का है। एक बार ये लेवल टेस्ट हो जाए फिर देखते हैं कि क्या करता है, क्योंकि ज़्यादा चांसेस यही बनेंगे कि इस लेवल के बाद से हमें थोड़ा सा मार्केट में बाउंस देखने को मिले। बट अगर हम लोगों का प्राइस इससे नीचे गिरना स्टार्ट करता है 75 से, तो हमें री एवोल्यूट करना पड़ेगा पूरे मार्केट को यहाँ पर। वहीं पे हम लोग बात करते हैं अपने लास्ट टोकन लगभग कार्डेनो के बारे में। तो कार्डेनो के अंदर पे भी मार्केट डिप ही ले रहा है। मैंने आपको बहुत पहले ही बताया था ये वाला जोन 0.38 से लेके 0.41 प्राइसेस थोड़ा सा बाउंस करें लेकिन वापस से डिप लेना स्टार्ट कर रहे हैं और ये वाली जो रेजिस्टेंस की लाइन है ये अभी भी प्राइस को वहाँ पे होल्ड कर रही है। तो इसका मतलब है कि आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए जब तक मार्केट इसको ब्रेक ना करे। हम अभी वेट कर सकते हैं थोड़ा डिप में प्राइस आने का, जहाँ पे इन सभी चीज़ों को बाय हम लोग यहाँ पे कर पाए। तो ये थे कुछ update about the bitcoin and the alts coin. अब बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। ईटीएफ की न्यूज़ में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ईटीएफ के अंदर कितना ज़्यादा पैसा इनफ्लो हो रहा है और ये पैसा इसी तरीके से इनफ्लो होता रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ये अभी तक का वर्ल्ड बेस्ट ईटीएफ्स यहाँ पे रहे हैं जो कि बिटकॉइन के लिए यहाँ पे आए थे, जिसकी ट्रैकिंग आप डेफिनेटली bitcoin ETF ट्रैकर पे जाके कर सकते हैं कि कौन से आ, कह सकते हैं एक्सचेंज या ब्रोकर के अंदर कितना पैसा ईटीएफ का यहाँ पे आ रहा है। इसी इंडिया से एक बड़ी खबर निकल के आ रही है जो कि आ रही है वजीरएक्स के फाउंडर और ज़ेबपे के एक्स सीईओ की तरफ से। इन दोनों ने बेसिकली जॉइंट हैंड मिलाया और एक नया इंडियन एक्सचेंज यहाँ पे लेकर आ रहे हैं। अब इसमें डिफरेंट क्या होने वाला है? इसमें डिफरेंट होने वाला है कि ये आपको फ्यूचर एक्सचेंज की तरह वर्क करेगा, यानी कि फ्यूचर ट्रेडिंग प्रोवाइड कराएगा, लेकिन किस चीज़ में रूपी डिनोमिनेटर में करवाने वाला है। अभी तक हम जो फ्यूचर ट्रेडिंग करते हैं, चाहे बाइनेंस हो या फिर कोई भी हो, तो वहाँ पे यूएसडीटी पेयर के अंदर करते थे। वैसे ही अभी इंडिया के अंदर आप आईएनआर के अंदर फ्यूचर ट्रेडिंग यहाँ पे कर पाएंगे और इस एक्सचेंज का यहाँ पे नाम रखा जा रहा है पाई फोर्टी टू। तो देखते हैं कि क्या चीज़ें होंगी। हालांकि ये एफआईयू के साथ ऑलरेडी यहाँ पर कह सकते हैं कि इन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है, पीएमएलए के अंदर की गाइडलाइंस को भी फॉलो कर रहे हैं। बट इसमें एक बेनिफिट ये होगा कि आपको टीडीएस नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि फ्यूचर एक्सचेंज में कोई भी टीडीएस नहीं लगता है। तो अगर ये आता है और अच्छा चलता है तो डेफिनेटली आपके पास एक नया एक्सचेंज होगा जहाँ पे कि आप ट्रेड यहाँ पे कर पाएंगे। अब कब तक आता है, क्या आता है, उसकी इन्फॉर्मेशन तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन let's see इसकी और क्या अपडेट्स आती हैं ताकि आप भी इसको फॉलो कर सकें। और अगर एक्सचेंज अच्छा हुआ, पैसे बस टाइम पे हम लोगों को बैंक में दे दे तो ही ये सारी चीज़ें ठीक है, नहीं तो फिर कोई भी मतलब यहाँ पे नहीं रह जाता है। इसी के साथ आप सभी लोगों के लिए लेकर आ गया हूँ एक बहुत ही बढ़िया प्रोजेक्ट जो कि यहाँ पे एफसीओ यानी कि फेयर कम्युनिटी ऑफरिंग बेसिकली करने वाले हैं। और इस प्रोजेक्ट का नाम है यहाँ पे PlayBux dot co. Fair community offering होती क्या है, ये एक नई टर्मिनोलॉजी है जो कि आपको क्रिप्टो में देखने को मिलेगी। इसके अंदर क्या होगा कि जितने भी रिटेलर्स हैं वो इस प्रोजेक्ट के अंदर पार्टिसिपेशन कर सकते हैं और उन लोगों को कहीं पे भी बहुत बड़े वेल्स या फिर किसी टोकन को स्टेक करने की जरूरत नहीं है, वो डायरेक्टली प्रोजेक्ट में जा सकते हैं, कुछ सिंपल से टास्क कर सकते हैं एंड यस इसका पार्टिसिपेशन यहाँ पे कर सकते हैं। एंड यही चीज़ बेसिकली ऑफर कर रहा है प्लेबक्स डॉट को, जिसको कि आप देख सकते हैं। और इनको कहीं ना कहीं बाइनेंस लैब इंक्यूबेट करते हैं। इसके अलावा इनके और भी इन्वेस्टर्स हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पाएंगे Tron, Gate dot I O, Anchor, I M O four venture, math wallet, CertiK and old fashion, जो कि कहीं ना कहीं इनके लिए एज अ पार्ट है। और यहाँ पर हम अगर बात करें जो मेन सबसे चीज़ है वो है बेसिकली बाइनेंस लैब, जो कि इनको बेसिकली इन्वेस्ट यहाँ पे करा है। अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आप सारी डिटेल्स यहाँ पे ऑलरेडी चेक कर सकते हैं और आपको नीचे देखने को मिल जाएगा कि बाइनेंस लैब और वीज़ा बेसिकली इसके आ, कह सकते हैं कि मेन इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने इस प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट यहाँ पे किया हुआ है। और ये प्रोजेक्ट का जो कह सकते हैं टोकन है वो बेसिकली आने वाला है रेजर करके, जो आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे लॉन्च पैड इसके ऊपर, जिसकी जो link है मैं आपको वीडियो के नीचे दे रहा हूँ, जिसमें आपको हमारा रेफर कोड भी मिल जाएगा। आप चाहो तो वो भी यूज़ कर सकते हो और ना चाहो तो आप डायरेक्टली भी यहाँ पे साइन इन करके आगे की तरफ बढ़ सकते हो। तो जैसे आप यहाँ पे साइन इन कंप्लीट कर लेते हो, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज खुल जाएगा जहाँ पे कि आपको एक लेवल वाला पेज मिलेगा एंड लेफ्ट हैंड साइड में आपको डैशबोर्ड के साथ टास्क के पेजेस मिलेंगे। तो बस आपको यहाँ पे आना है, टास्क को कंप्लीट करना है। जैसे कि आपको फॉलो करना है रेजर को ट्विटर पे, आपको 50 पॉइंट्स मिल जाएंगे। आपको फॉलो करना है इनको ट्विटर के ऊपर 50 पॉइंट्स मिल जाएंगे। और इसी तरीके के सिंपल टास्क जब आप कंप्लीट करोगे तो आपके डैशबोर्ड के ऊपर यहाँ पर आपके जो लेवल्स हैं यानी कि जो पॉइंट्स हैं वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर अभी हम बात करें तो ये लगभग यहाँ पे one lakh fifty thousand U S D T raise करना चाह रहे हैं इसमें, जहाँ पे कि zero point zero seven five इनके टोकन का प्राइस होने वाला है। तेरह दिन का यहाँ पे टाइम यहाँ पे बाकी रह गया है, तो आपको तेरह दिन के अंदर अंदर ये सारे टास्क कंप्लीट करने हैं और जितना भी आपका यहाँ पे लेवल होगा उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे अलोकेशन मिलेगा, जो कि हंड्रेड परसेंट आप लोगों के लिए यहाँ पे अनलॉक भी रहने वाला है। तो ये एक नई टर्मिनोलॉजी को लेकर आए जहाँ पे कि बड़ी बड़ी वेल्स इसके अंदर ना घुस पाए और आप सभी लोगों के अंदर एक फेयर तरीके से कम्युनिटी के अंदर अलोकेशन यहाँ पे हो पाए। तो यहाँ पे आप जाके पार्टिसिपेशन कर सकते हो, link मैं आपको वीडियो के नीचे प्रोवाइड यहाँ पे करा रहा हूँ। अगली दोस्तों खबर आ रही है इंटरनेशनल एक्सचेंज बाइनेंस की तरफ से। बाइनेंस की जो एप्लीकेशन थी जहाँ पे कि उन्होंने कहा था कि टेम्परेरी बेसिस पे आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशंस को इंडिया में अलाउ कर दीजिए, वो वापस से यहाँ पे गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दी है और कहा है कि पहले भैया पीएमएलए के अंदर कंप्लाइज करो। तो बेसिकली बाइनेंस जो है वो डिस्कशन कर रहा है इंडियन गवर्नमेंट के साथ कि हमारी वेबसाइट, हमारे एप्लीकेशंस को आप इंडिया में चलने दीजिए टेम्परेरी बेसिस पे। और बाइनेंस ने ये भी बोला है कि वो प्रिपेयर कर रहा है ताकि वो अपने टैक्सेस और पेनल्टी को पे कर पाए, ताकि इंडियन मार्केट में आ पाए। लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट साफ मना कर रही है, बोले कि भाई पहले आप पीएमए के अंदर आ जाओ। और इवन that banks को भी यहाँ पे बोल दिया है कि जितने भी वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स हैं, मतलब आपकी जो सिम्स वाले नेटवर्क, उनको भी कहा है कि इनकी वेबसाइट को यहाँ पर बैन रखना है और इलीगल तरीके से कोई भी इसको एक्सेस ना कर पाए। अब इसकी अगर बात करें कि क्या बाइनेंस यहाँ पे आएगा, क्या आ पाएगा या फिर क्या चीज़ें, तो देखो इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो ये निकल के आ रही है कि बाइनेंस ने जो अभी तक T D S G S T पे नहीं किया है वो इनको करना पड़ेगा, जिसके लिए ऑलरेडी रेडी हो गए। और जिस तरीके के इनके एक्शंस हैं या फिर बाकी अदर एक्सचेंजेस की भी, तो ये लग रहा है कि आ जाएंगे ये लोग इंडिया में, पीएमएलए के अंडर कवर कर लेंगे। लेकिन हाँ, इस प्रोसेस के अंदर छः से आठ महीने का टाइम लग सकता है। वैसे इंडिया में इलेक्शन आ चुके हैं, इलेक्शन के बाद कौन सी गवर्नमेंट आती है, क्या मेथड होती है, वो सारी चीज़ें देखना भी ज़रूरी यहाँ पे हो जाएगा। तो अगर आप बाइनेंस का वेट कर रहे हो या फिर अभी आपका फंड बाइनेंस पे, तो अभी फिलहाल में निकाल लो वहाँ से, क्योंकि अगर बाइनेंस एक्सेस ही नहीं कर पाओगे तो प्रॉब्लम होगी। जिनके चल रहे हैं वो उनके लिए खासतौर पर, क्योंकि हम लोगों के तो बिल्कुल भी यहाँ पर एक्सचेंजेस नहीं वर्क कर रहे हैं। लेकिन बाइनेंस को सिर्फ एक तरफ से माननी पड़ी, बाइनेंस हम लोगों को भी प्रॉब्लम में क्रिएट कर रहा है, क्योंकि बाइनेंस यहाँ पे डिलिस्ट कर रहा है पुराने टोकन्स जैसे कि मोनेरो और मल्टी चेन, और इसी की वजह से ट्वेंटी परसेंट तक का जो प्राइस है वो यहाँ पे ड्रॉप हो गया इन दोनों ही टोकन में। I hope आप में से ज़्यादातर लोग इन टोकन को होल्ड नहीं करते हो, और मैंने हमेशा सजेस्ट किया कि पुराने टोकन ज़्यादा होल्ड मत करो जिनमें लिक्विडिटी कम है, क्योंकि ये डिलिस्टिंग आती है और आपके टोकन्स के अंदर आपको लॉसेस फेस करने को मिलते हैं।
इसी के तौर पे आज के आखिरी न्यूज़ की बात करें तो वो निकल के आ रही है Solana की तरफ से। Solana जो कि अभी बहुत ज़्यादा हाइप में चल रहा है, फिलहाल में कहीं ना कहीं कल के दिन इनका जो नेटवर्क था वो यहाँ पे डाउन हो गया था और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कम से कम पच्चीस मिनट तक इनका जो नेटवर्क था वो यहाँ पे डाउन रहा था। हालांकि अगर बोला जाए कि क्या हुआ तो इनके ब्लॉक प्रोड्यूस नहीं हो रहे थे, यानी कि ब्लॉकचेन वर्क नहीं कर रही थी। हालांकि इनका जो वैलिडेटर है स्टैकविस करके, उन्होंने बाद में इसको री बिगिन करा, जहाँ पे भी स्नैपशॉट लिया था जो भी लास्ट ब्लॉक था, और उसके बाद फाइनली ये ब्लॉकचेन यहाँ पे स्टार्ट हो गई। हालांकि Solana बहुत ज़्यादा पोटेंशियल दिखा रही है, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट एक्टिव सारी चीज़ें चल रही हैं, लेकिन इस तरीके की चीज़ें यार थोड़ा सा समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो जाता है ब्लॉकचेन्स के अंदर। अब इसका जवाब तो ज़्यादा अच्छा डेवलपर्स यहाँ पे दे सकते हैं। हालांकि एक तरफ जो Solana है वो अपनी चेन से परेशान है, लेकिन दूसरी तरफ जो इनके फ़ोन्स हैं वो खतरनाक तरीके से बिक रहे हैं। अभी इनका चैप्टर टू करके एक फ़ोन आने वाला है जिसके सिक्सटी थाउजेंड प्री ऑर्डर्स हो चुके हैं और ये दो हज़ार पच्चीस से इसकी डिलीवरी मिलना स्टार्ट यहाँ पे होने वाली है। तो इनका जो पहले फ़ोन आता था Solana का मोबाइल सागा, उसकी कॉस्ट थी एक हज़ार डॉलर और कहीं कहीं पे वो थोड़ा सा कम में छः सौ डॉलर तक भी मिल जाता था। लेकिन अब जो इनका दूसरा वॉलेट आने वाला है जिसका नाम है Solana चैप्टर टू, वो लगभग यहाँ पे फोर फिफ्टी डॉलर तक का मिलेगा, जिसकी शिपिंग दो हज़ार पच्चीस से स्टार्ट होगी। तो Solana एक तरफ तो कहीं ना कहीं अपना नेटवर्क बिछाने में लगा हुआ है, बड़ी चीज़ें कर रहा है, लेकिन वहीं पर जो Solana चेन है वो इनको धोखा दे रही है और कहीं ना कहीं इनसे प्रॉब्लम क्रिएट यहाँ पे करवा रही है। I hope दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो के पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर, तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, नीचे के नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर, ताकि मेरे आने वाली सब वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.